Hey guys, this is me, Hassan, and you are watching my channel, Tech for Hassan. MS Excel के साथ में, क्लास में मैं आपको वेलकम कहता हूँ. दोस्तों, हम पिछली क्लास में Home, Insert, Page, Layout के बारे में पढ़ चुके हैं. आज हम फार्मूलास के बारे में पढ़ेंगे. सबसे पहले आप अपने MS Excel को Open कर लीजिए. Open करने के बाद आप फार्मूलास में जाएए, आपको इसका इंटर्फेस इस तरह नदर आएगा. ठीक है दोस्तों, फार्मूलास में दोस्तों मुखलों फार्मूलास हैं, जो हम MS Excel में इस्टमाल करते हैं. यहां पर हम कोई वैलियो पूट करते हैं, जैसे, ठीक है दोस्तों, हम इसे स्लेक्ट करते हैं. स्लेक्ट करने के बाद, दोस्तों, हम आटो सम में आते हैं, आटो सम में हम इसका सम लेते हैं, उसके बाद, दोस्तों, हम चाहते हैं, इसके एवरेंज लेना, एवरेंज भी ले लेते हैं, दोस्तों, हम चाहते हैं, यह कितनी लाइनों में हैं, कौन्ट नंबर करके दोस्तों उसके बाद दोस्तों हम चाहते हैं इसonse a maximum value का है हो ऊए में बताएगा इसके बाद मीनी मूनी बते का more function में दोस्तों हम इसके और भी ज्यादा function इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो इसके बाद ये फार्मूलाद है Recently used के हैं Financial used के हैं Logical के हैं Text के हैं Date and time के हैं Look up के हैं References दोस्तो math बगएरा के हैं ये हम इंशालला जब फार्मूलाद बगएरा करेंगे तो उसमें आपको ठिकाएंगे ठीक है दोस्तो यहां पे एक cell है जैसे ये cell है इसका नाम में हम यहां पे नज़रा रहा होगा आपको ये cell ठीक है दोस्तो यहां पे इसका नाम आपको नज़रा रहा है C2 हम चाहते हैं इसका नाम कोई रखना डी टू ना आए तो यहां पर हम लिख देते हैं MN ठीक है दोस्तो अब हम क्या करते हैं दोस्तो यहां पर कुछ वैलियो पूट करते हैं फार्मूला लगाते हैं फार्मूला के आग को पता है फार्मला के श्रूर में हमेशा equal लगता है एक्सल में उसके बाद दोस्तों हम J.K.L. J.K.L. के बाद हम plus प्रेस करते हैं plus के बाद हम MN MN लिखने के बाद हम enter करेंगे तो यह हमें 0 दे रहा है दोस्तों यह 0 इसलिए दे रहा है क्योंके महरे पास कोई value नहीं है हम दुबारा यहां पर कोई value लिखते हैं 5,4,3,2 ठीक है दोस्तों अब हम क्या करते हैं यहां पर click करते हैं equal किया equal करने के बाद हम sum लिखते हैं sum यहां पर हम jkl plus mn bracket 1 इंटर करते हैं यह दोस्तों हमारे पास इसका total आ चुका है ठीक है दोस्तों यह हमारे पास sum के value आगी उसके बाद दोस्तों हम यह जो हमने save की है defined name यहनिके हमने in formula में इसıtे करना चाह досटे हैं जैसे हमने आपको हैं तरह में इस formula में इसमाल करके ठीक है हम अब इसके name को check करना चाहते हैं तो हम name manager में जायेंगे name manager में दोस्तों हम यह दे सकते हैं jkl mn यहाँ पर कुछ और पहले से मैंने बनाए हुए उन्हें मैं ड्लीट भी यहां से ऐसे कर सकता हूं दोस्तों मैंने ड्लीट कर दिया उसके बाद X Y Z को भी मैं ड्लीट कर देता हूं यह मैंने यहां से ऐसे तरह ड्लीट कर दिया अब न्यू भी ले सकते हैं दोस्तों न्यू पर क्लिक करके दोस्तो कि मैंने वैल यह कुछ लिखी दोस्तों यहां पर मैं इसे स्लेक्ट करता हूं इसका सामने लेता हूं दोस्तों यहां पर मैं फार्मूला लगाऊंगा फार्मूला लगाने के बाद मैं कि स्लेक्ट करूंगा स्लेक्ट करने के बाद दोस्तों मैं ब्रेक्ट बंद करूंगा इंटर कर दूंगा यह मारे पार साम आ गया दोस्तों यह था हमारे पाद create from selection इसे दोस्तों मैंने select किया select करने के बाद मैं create from selection करूँगा यह top row पे कर दूँगा click top row पे क्लिक करने बाद OK कर दूँगा दोस्तों अब यह हमें यहां पे दिखा रहा है यह हम B2 में है अब हम अगर इसमें से click करते हैं अगर हम करते हैं तो MN पर यह हमें MN पर लेज़ेगा drag ठीक है दोस्तों इस तरह अगर हम चाहते हैं create from selection हो गया उसके बाद दोस्तों हमने कोई value ली value हमने plus कर ली advance में ठीक है दोस्तों फार्मूले की मत से हम आते हैं trace president पर ठीक है दोस्तों trace, trace presidents में होता है कि दोस्तों यह मेरे पाद value हो इसके sum निकला हुए मैं चाहते हूँ यह कहां से आया है मुझे पता चले मैं इसकी ओपर trace president पर आके click करता हूँ तो यह हमें बता रहा है इस arrow की मत से के यह सारे process होके यह result निकला है ठीक है दोस्तों अगर मैं चाहता हूँ यह आपको करके दिकाता हूँ ठीक है दोस्तों मैं इस जगा पर ठीक है दोस्तों मैं equal का sign दबाता हूँ उसके बाद मैं करता हूँ यह F में है F प्रेस करता हूँ उसके बाद row कितनी है इसकी 6 है 6 प्रेस करता हूँ और इंटर कर देता हूँ यह value जो थी हमारे पार यहां पर आगी है आगे है दोस्तों यहां पर trace dependence अगर हम trace dependence पर क्लिक करते हैं तो यह सरे हमें बताएगा कि यह जो value है यहां से और का move हुई है यह हमें show करवा रहा है कि trace dependence से यह value कहा गई है उसके बाद दोस्तों हम remove arrow पर आएंगे remove arrow पर हम click करेंगे यहां से हम remove precedent arrow पर क्लिक करेंगे तो remove precedent arrow हो जाएगा उसके बाद अगर हम इसके उपर करेंगे dependent पर करेंगे तो यह dependent वाला हो जाएगा अगर हम remove arrow पर करेंगे तो यह दोनों arrow चले जाएगे ठीक है दोस्तों calculation option है यहां पर हम automatic है calculate now बाकी में watch window है calculation option वगर है यह हमें आपको बाद में करवाएंगे जब हम formula को पढ़ेंगे अमीद करता हम दोस्तों आपके इलम में कुछ ना कुछ अधाफा दरूर हुआ होगा अगर आप को यह video पसंद आती है तो please subscribe my channel टेक पर हैसे like and share this video thanks for watching